20 जनवरी 1948 की शाम थी। उन्यासी वर्ष के महात्मा गांधी पाँच दिन के उपवास के बाद बहुत कमज़ोर हो गए थे। उन्हें एक कुर्सी सहित उठाकर बिड़ला भवन में हो रही प्रार्थना सभा में लाया गया। माइक काम नहीं कर रहा था। उनकी आवाज़ बहुत कमज़ोर थी। जो वह कह रहे थे, उसे डॉक्टर सुशीला नायर ज़ोर से बोलकर सुना रही थी। तभी एक ज़ोर का धमाका हुआ। अफरा तफरी होने लगी। गांधी जी ने हाथ के इशारे से लोगों को बैठने के लिए कहा। उन्होंने कहा, मैंने आपसे कहा कि अगर संभव हुआ तो मैं पाकिस्तान जा सकता हूँ, लेकिन मैं तभी पाकिस्तान जाऊँगा जब वहाँ की सरकार मुझे मुसलमानों के साथ साथ हिंदुओं और सिखों के मित्र के रूप में भी बुलाएगी। डॉक्टरों का कहना है कि पहले मुझे अनशन के असर से मुक्त हो लेना चाहिए और अगले पंद्रह दिन न मैं कहीं जा सकता हूँ, न कुछ ठोस खा सकता हूँ। यह विस्फोट नाथूराम गैंग ने किया था। शंकर किस्तैया, नारायण दत्तात्रेय आपटे, विष्णु करकरे, मदनलाल पाहवा आदि भी इसमें शामिल थे। सौभाग्य से गांधी जी बच गए थे। बाद में उन्होंने कहा, बच्चे हैं। हमलावरों के लिए कहा, बच्चे हैं, अभी ये समझते नहीं, जब मरूँगा तब याद करेंगे कि बूढ़ा ठीक कहता था।